हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आपका OM SHIV COACHING CLASSES में। आज हम बात करेंगे फैराडे का विद्युत अपघटन का द्वितीय नियम। जैसा कि हमने लास्ट वीडियो में प्रथम नियम की बात कर ली है, आइए समझते हैं फैराडे का विद्युत अपघटन का द्वितीय नियम। अगर हम बात करें इस नियम की तो इसमें फैराडे ने हमें बताया अलग-अलग विद्युत अपघट्य, ये लाइन आप याद रखिएगा, अलग-अलग विद्युत अपघट्य के विलयनों में समान आवेश प्रवाहित करने पर इलेक्ट्रोडों पर प्राप्त होने वाले पदार्थों के द्रव्यमान उनके तुल्यांकी भारों के समानुपाती होते हैं। देखिए, मैं आपको यही बताते हुए चलता हूं कि कैसे आप पहचान करेंगे कि फैराडे का प्रथम नियम है या द्वितीय नियम है। अगर प्रथम नियम है तो हमने फार्मूला पढ़ लिया है, डब्लू बराबर जेड गुणे क्यू या डब्लू बराबर जेड गुणे आई गुणे टी बटे छियानवे हजार पाँच सौ, ये आपने आ, देखा था। तो आ, हमने प्रथम नियम की बात तो कर ली है, प्रथम नियम का सवाल हमें कैसे लगाना है वो हमने आ, कर भी लिया है। अब द्वितीय नियम की पहचान अगर आप करेंगे तो उसकी पहचान आप यहीं से करेंगे कि अलग-अलग विद्युत अपघट्य के विलयनों में हम कहेंगे कि वहां पे जो विद्युत अपघट्य होना चाहिए वो अलग-अलग होना चाहिए और आवेश उसमें क्या होना चाहिए, समान होना चाहिए। तो ये पहचान है। अगर आपको कहीं ये वर्ड मिल जाता है समान आवेश, तब पहचान आपको मिल जाएगी, तब पहचान हो जाएगा कि ये फैराडे का द्वितीय नियम है। या कहीं अलग-अलग विद्युत अपघट्य है, कहीं अलग-अलग विद्युत अपघट्य की बात करेगा तब भी पहचान में आ जाएगा कि ये फैराडे का द्वितीय नियम है। अब अगर पहचान में आ जाए तो, तो हमें क्या करना है, जरा देखिएगा। तो आ, जैसा कि इसमें कहा गया है कि इलेक्ट्रोडों पर आ, प्राप्त होने वाले पदार्थों का जो द्रव्यमान है डब्लू, उनके तुल्यांकी भार, उनके तुल्यांकी भार ई के क्या होगा, समानुपाती। तो हमने जैसे मान लिया दो पदार्थ हैं ए और बी, अगर इनमें समान आवेश प्रवाहित किया जाए तो फैराडे के द्वितीय नियम से हम ये पाएंगे कि जो ए का भार है वो समानुपाती होगा ए के तुल्यांकी भार के, और जो बी का भार है वो समानुपाती होगा बी के तुल्यांकी भार के। ये नियम यहीं पे समाप्त हुआ। अब हम इसका यूज देखेंगे। यहीं पे आप देखिएगा, अगर हम डब्ल्यू ए समानुपाती ई ए करें और डब्ल्यू बी समानुपाती ई बी करें, अगर डब्ल्यू ए बटे डब्ल्यू बी करें तो क्या आएगा, ई ए अपान ई डब्ल्यू। जैसे मान लीजिए अगर आप यहाँ बराबर का चिन्ह लगाएंगे तो कोई कांस्टेंट आएगा, ओके।
मान लेते हैं के कांस्टेंट आया और यहाँ भी वही कांस्टेंट क्या आएगा, के। जब आप अनुपात लेंगे तो के से के क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा। तो हम ऐसा इसको लिख सकते हैं। अब यहीं पे अगर हम ई ए को इधर कर दें और डब्ल्यू बी को इधर कर दें तो यहाँ पे ये बन जाएगा। तो डब्ल्यू अपान ई ग्राम में भार बटे तुल्यांकी भार, ए के लिए ग्राम में भार बटे तुल्यांकी भार बी के लिए। तो ये आपका हो गया ए का ग्राम तुल्यांक, ये हो गया बी का ग्राम तुल्यांक। तो यदि फैराडे के द्वितीय नियम का सवाल है तो हमें क्या कॉन्सेप्ट लगाना है, ए का ग्राम तुल्यांक बराबर बी का ग्राम तुल्यांक। हम इसको ऐसा भी लिख सकते हैं। तो आपने यहाँ पे सीख लिया फैराडे का द्वितीय नियम, तो यहाँ पे मैं जैसा कि मैं लिख दिया है ए का ग्राम तुल्यांक बराबर बी का ग्राम तुल्यांक। अब आइए हम एग्जाम्पल्स की बात करेंगे कैसे हमें इसको अप्लाई करना है। आप यहाँ देखिए पहला example, हमने सवाल लिया है AgNO3 के विलयन में एक निश्चित आवेश, कोई आवेश है, प्रवाहित करने पर चौवन ग्राम सिल्वर प्राप्त होती है। यदि इतना ही, देखिए इतना मतलब क्या, समान, समान आवेश, यदि इतना ही आवेश तनु एच टू एस ओ फोर के विलयन में प्रवाहित किया जाए तो कितने लीटर हाइड्रोजन गैस एस टी पी पर प्राप्त होगी। अब आप यहाँ देख सकते हैं कि हमें एक दिया हुआ है, अ, सिल्वर प्राप्त हो रहा है, ओके, कौन सा विलयन है, AgNO3 का विलयन है, और दूसरा कौन सा विलयन है, एच टू एस ओ फोर का। तो आप यहाँ देख सकते हैं कि दो अलग-अलग विद्युत अपघट्य हैं और समान आवेश है, तो इसका मतलब है ये सवाल फैराडे के द्वितीय नियम पर है। एक जानकारी यहाँ देख लेते हैं, किसी भी गैस के लिए अगर हम बात करें एक मोल का जो एसटीपी पर आयतन होता है वो होता है बाईस दशमलव चार लीटर। कितना होता है, बाईस दशमलव चार लीटर। अब फैराडे के द्वितीय नियम से हम क्या लिख सकते हैं, एक तो यहाँ हमें सिल्वर की बात कर रहा है, एक तो यहाँ पे हमें हाइड्रोजन की बात कर रहा है। तो हाइड्रोजन जो होगा वो कहाँ से आएगा, एच टू एस ओ फोर से, और सिल्वर होगा वो कहाँ से आएगा, ए जी एन ओ थ्री से। तो हम क्या बात करेंगे कि सिल्वर का ग्राम तुल्यांक बराबर होगा किसके, हाइड्रोजन के ग्राम तुल्यांक की। अब हमें ये पता है, हमने ये पहले भी पढ़ा है कि ग्राम तुल्यांक बराबर होता है ग्राम में भार बटे तुल्यांकी भार, और तुल्यांकी भार बराबर, ये तुल्यांकी भार लिखा हुआ है। अब तुल्यांकी भार बराबर होता है अणुभार या परमाणु भार बटे एन फैक्टर। तो ए, सिल्वर जो है वो तो परमाणु है, तो उसका परमाणु भार आपको दिया हुआ है एक सौ आठ, एक सौ आठ बटे एन फैक्टर। अगर हम एन फैक्टर की बात करें तो देखो यहाँ से एजी प्लस, एजी प्लस से हमें क्या मिलेगा, एजी मिलेगा, एजी प्लस से एजी मिलेगा। तो यहाँ पे आप देखिए ऑक्सीकरण संख्या में परिवर्तन एक और एजी भी एक, तो एक गुणे एक कितना हो जाएगा, एक, एन फैक्टर कितना आएगा वन। तो ये हमने ये, ये साइड हल कर लिया। अब इधर देखेंगे हाइड्रोजन के ग्राम तुल्यांक, तो मुझे अभी इसको हल करने पर हाइड्रोजन का ग्राम तुल्यांक मुझे मिल जाएगा। अब देखते हैं कितना आया। जब आप इसको हल करेंगे तो आप देख सकते हैं वन से कोई मतलब नहीं, चौवन से डिवाइड कर देंगे तो कितना आएगा वन बाई टू। ये क्या मिला, हाइड्रोजन का ग्राम तुल्यांक। अब हम बात करेंगे ग्राम तुल्यांक का फार्मूला जानते हैं, मोल गुणे एन फैक्टर, मोल गुणे एन फैक्टर, ओके। तो यहाँ से आपको ग्राम तुल्यांक मालूम है, तो मोल बराबर क्या होगा, ग्राम तुल्यांक बटे एन फैक्टर। तो यहाँ पे जो एन फैक्टर होगा वो किसके लिए होगा, जिसका मोल होगा। तो मोल किसका निकाल रहे हैं आप, तो मोल किसका निकाल रहे हैं, जिसका ग्राम तुल्यांक है। ग्राम तुल्यांक किसका है, हाइड्रोजन का है। तो इसका मतलब एन फैक्टर किसका होगा, हाइड्रोजन का। तो हमने हाइड्रोजन के लिए भी बात कर ली थी कि जो H प्लस है, या हम इसको कहें टू एच प्लस, और ये बना रहा है एच टू, ओके, क्या बना रहा है, एच टू। तो ऑक्सीकरण संख्या में परिवर्तन एक, लेकिन यहाँ दो होने के नाते दो से गुणा करेंगे तो कितना आ जाएगा, दो आ जाएगा, ओके। तो एन फैक्टर मैंने लास्ट क्लास में बताया भी है इसके लिए, तो आप वहां से देख सकते हैं। तो एन फैक्टर इसका दो हो गया। अब आप इसका डिवाइड करेंगे तो मोल कितना आ गया, एक बटे चार। अब हम ये जानते हैं किसी ए, आ, किसी भी एक मोल गैस का एसटीपी पर आयतन होता है बाईस दशमलव चार, तो एक बटा चार मोल के लिए बात करेंगे तो चार से डिवाइड हो जाएगा तो कितना आएगा, पाँच दशमलव छह लीटर। तो बेसिकली हमने सवाल में किया क्या, ए का ग्राम तुल्यांक बराबर बी का ग्राम तुल्यांक। आइए हम दूसरे सवाल पे चर्चा करते हैं। सवाल ये कह रहा है कि एक अम्ल के जलीय विलयन में, तो अम्ल है कोई, तो अम्ल एक विद्युत अपघट का काम करेगा, ओके, जलीय विलयन है, निश्चित विद्युत धारा 30 मिनट तक प्रवाहित करने पर दशमलव पांच ग्राम हाइड्रोजन गैस कैथोड पर प्राप्त होती है। देखिए अम्ल का जलीय विलयन है, है ना, इसमें हमने क्या किया, निश्चित विद्युत धारा, कोई विद्युत धारा है उसको हमने 30 मिनट तक प्रवाहित किया। हम कहेंगे दशमलव पांच ग्राम हाइड्रोजन गैस की कैथोड पर प्राप्ति होती है। यदि इतनी ही विद्युत धारा, अब यहां से मुझे समझ में आ जाएगा कि ये किसका सवाल है, फैराडे का द्वितीय नियम का सवाल है। यदि इतनी ही विद्युत धारा समान समय के लिए कॉपर सल्फेट के विलयन में प्रवाहित की जाए तो कितने ग्राम कॉपर प्राप्त होगा। तो निश्चित रूप से यहाँ पे दो बात हो रही है, एक तो बात हो रही है कॉपर की और दूसरी बात हो रही है हाइड्रोजन गैस की, जो कि पहले विलयन से प्राप्त हो रहा है और कॉपर दूसरे विलयन से प्राप्त हो रहा है, और इतनी ही मतलब समान विद्युत धारा है। इसका मतलब है फैराडे का द्वितीय नियम। तो क्या लगाएंगे हम लोग फैराडे के द्वितीय नियम से, कॉपर का ग्राम तुल्यांक बराबर हाइड्रोजन का ग्राम तुल्यांक। तो ग्राम तुल्यांक बराबर ग्राम में भार बटे तुल्यांक की भारी कॉपर के लिए, ग्राम में भार बटे तुल्यांक की भारी हाइड्रोजन के लिए। अब यहाँ पे ग्राम में भार कॉपर का मुझे निकालना है और तुल्यांकी भार होता है परमाणु भार बटे एन फैक्टर। तो कॉपर के लिए बात अगर हम करें तो यहाँ मैंने आ, किया है, आप देख सकते हैं कि जो कॉपर होगा वो कॉपर प्लस टू से कॉपर बनेगा। तो यहाँ पे जो ऑक्सीकरण संख्या में परिवर्तन है वो दो है और कॉपर का एक ही परमाणु, तो यहाँ एक से गुणा करेंगे तो एन फैक्टर कितना आ जाएगा, दो आ जाएगा। तो तुल्यांकी भार ये मैंने लिखा दिया, अणुभार सॉरी परमाणु भार बटे एन फैक्टर। देखिए जब अणु होगा तो अणुभार लिखेंगे, परमाणु होगा तो परमाणु भार। कॉपर यहाँ पे परमाणु है इसलिए हम इसका परमाणु भार लिखेंगे। उसी प्रकार हाइड्रोजन की अगर हम बात करें तो हाइड्रोजन का ग्राम भार आपको दिया हुआ है दशमलव पाँच, अगर आप देखें तो ये आपको दिया हुआ है दशमलव पाँच ग्राम। तो हमें ग्रामी भार पता है, और अगर हम तुल्यांकी भार की बात करें तो क्या कहेंगे, अणुभार, तो हाइड्रोजन का अणुभार कितना होता है दो, और एन फैक्टर की बात करें तो हाइड्रोजन ये अणु है, तो अणु है दो इसमें है, तो इसलिए दो से क्या करेंगे, गुणा करेंगे, तो इसका अणुभार, इसका अणुभार दो और इसका एन फैक्टर कितना दो, डिवाइड कर देंगे तो आप इसको जब हल करेंगे तो आपको ये इसका ग्रामी भार मिल जाएगा। ठीक है, तो इतनी बात आपको समझ में आ गई। अब देखिए एक सवाल मैं आपको होमवर्क के लिए दे रहा हूँ और थोड़ा सा मैंने हिंट भी इसमें दिया है, आप इसको लगा के हमें बताइएगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर कि आपको ये जो हमने सवाल डिस्कस किया, जो फराडे का हमने द्वितीय नियम आपको समझाया, आपको समझ में आया नहीं आया। अगर समझ में आया होगा तो आप example नंबर तीन आराम से कर सकते हैं। चलिए इस सवाल को मैं एक बार डिस्कस थोड़ा सा कर देता हूँ। किसी विद्युत अपघटन सेल में उपस्थित गलित MgCl2 का विद्युत अपघटन कराने पर 6.5 ग्राम मैग्नीशियम कैथोड पर जमा होता है। ओके, तो ज्ञात कीजिए एनोड पर कितनी क्लोरीन उत्पन्न होगी। तो आप यहाँ देख सकते हैं कि गलित MgCl2 है, तो विद्युत अपघटन एक ही है, है ना, और दोनों के लिए हम कहेंगे समान विद्युत धारा होगी। तो मैग्नीशियम का आपको कैथोड पर आ, कितना मैग्नीशियम जमा हो रहा है ये बता दिया गया है, एनोड पर कितना क्लोरीन जमा होगा ये आपको बताना है। तो आप ऐसे सवाल भी फराडे के द्वितीय नियम से करेंगे। तो Mg का ग्राम तुल्यांक बराबर क्या करेंगे, क्लोरीन का ग्राम तुल्यांक। अब आपको जो चीज निकालना है वो नहीं पता होगी, बाकी सारी बातें आपको पता होगी, कैसे आपको निकालना है वो आप करें। ओके ओके, आज के लिए इतना ही, थैंक यू.